नमस्कार दोस्तों, मैं आकाश, आपका स्वागत है Deekshaa Study Centre YouTube channel पर। देखो LIC का जो बहुत अवॉर्डेड वैकेंसीज है वो आ चुका है, तो सभी भर दो। तो यहाँ पे देखो सबसे पहली इस Notification में हम लोग आज इस video में बात कर लेंगे Notification के डिटेल्स कुछ बात कर लेंगे। इसके बाद हम लोग बुक्स कैसे स्ट्रैटेजी करनी है, कैसे प्रिपरेशन करनी है वो भी हम लोग डाल देंगे। तो सबसे पहले देखो Vacancies five ninety eight ninety vacancies है, 590 वैकेंसीज बहुत होता है। तो इसमें देखो बहुत अच्छा जॉब है, इसमें डबल ओ जर्नलिस्ट है, IT है, सी ए एक्चुरियल है, राजभाषा है। तो ये वैकेंसी जो 350 है ये सभी दे सकते हो, जनरल कैंडिडेट जो भी जिन्होंने ग्रेजुएशन किए हैं वो दे सकते हो। तो बेसिकली इसके लिए ही बात करेंगे। तो अगर आपकी बात की, की भी क्वालिफिकेशन आती है वो ज़रूर आप कर लो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो स्टार्ट कब हो रहा है, ये लास्ट ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है आपको 22 तारीख है, तो ज़रूर करो। एग्जामिनेशन जो है फोर्थ और फिफ्थ मई को है और आपकी जो मेन टेंटेटिव है वो 28 जून को लाई गई है। तो ये मेन एग्ज़ाम जो है इंट्रोड्यूस की गई है। एज की बात करें तो देखो 21 से जो है 30 साल तक एज है और ये 1/3/2019 को मानी जाएगी एज को, ठीक है। और जर्नलिस्ट के लिए बैचलर डिग्री चाहिए। IT के लिए देखो graduate degree engineering, computer electronics, MCA इनको चाहिए। और डबल ओ चार्टर्ड अकाउंट के लिए ऑब्वियसली आपको चार्टर्ड अकाउंट होना है। डबल ओ एक्चुरियल के लिए आपको एक्चुरियल की सर्टिफिकेट चाहिए। राजभाषा के लिए हिंदी आपको होना है। उसके बाद देखो, देखो जो सैलरी की बात करें तो 56,000 पर मंथ अप्रॉक्स आपको जो है ए वन सिटी में मिल जाएगी, तो बहुत अच्छी सैलरी है, ठीक है। उसके बाद प्रोबेशंस आपकी जो है एक साल के प्रोबेशंस है। गारंटी बॉन्ड आपको देना है, that is 2 lakh की आपको गारंटी बॉन्ड भी देना है। फीस की बात करें तो ये देखो आधा कैंडिडेट्स के लिए जो है 600 रुपये और बाकी S C S T P W D candidates के लिए 100 रुपीज़ जो है। सिलेक्शन प्रोसीड्योर की बात करें तो पहले आपकी प्रीलिम्स एग्जाम होगी, तो वो जो है ऑब्जेक्टिव होगा और टेस्ट विल 3 सेक्शंस होंगे और टाइमिंग अलग-अलग है। देखो रीजनिंग के लिए 35 क्वेश्चंस, 35 मार्क्स इंग्लिश हिंदी दोनों में होगा और ये आपका जो है मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स भी दिया हुआ है, टाइम भी दिया हुआ है। फिर मैथ्स होगा, इंग्लिश लैंग्वेज होगा, ठीक है। तो ये आप अच्छे से समझ लो, एक घंटे में आपको एग्ज़ाम देनी है। फिर मेन एग्ज़ाम होगा, मेन एग्ज़ाम में कंसिस्ट होगा तीन three hundred marks and descriptive test 25 marks का होगा। तो ये क्या है देखो एग्जामिनेशन हम लोग देख लेते हैं। तो एग्जाम में जो है जनरल की देखो रीजनिंग होगी 30 क्वेश्चंस होंगे, 90 मार्क्स होगा। जनरल नॉलेज 30 क्वेश्चन 60 मार्क्स और टाइम भी अलग-अलग दिया हुआ है, क्वालिफाइंग भी दिया हुआ है। Current affairs, general knowledge current affairs होगा। फिर डेटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन होगा, insurance and financial market awareness होगा। तो 120 क्वेश्चंस होंगे, 300 मार्क्स होगा, 2 घंटे की टाइम है। और English language letter writing and essay होगा, जो आपकी 2 क्वेश्चंस होंगी, मार्क्स जो है 25 है, इंग्लिश में होगा, 30 मिनट्स आपको दिया जाएगा, ठीक है। और इंग्लिश लैंग्वेज जो है वो सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर है और English language will not be counted for ranking, qualifying है तो मतलब आपकी जो मेन जो है उसी में आपकी मार्क्स काउंट होगी 300 में, ठीक है। और फॉर रिक्रूटमेंट IT ये अलग-अलग सबके लिए दिया हुआ है, ये IT chartered account actuarial के लिए है और ये राजभाषा के लिए है, ठीक है। तो ये देख लो एकदम क्लियरली है। तो जितना आप उसमें स्कोर कर सकते हो वो आप एकदम फाइनली आपकी सिलेक्शंस हो जाएंगे। तो एग्ज़ाम टफ होता है, बुक्स हम लोग बता देंगे, स्ट्रैटेजी आपको बता देंगे, तो उसी हिसाब से आप प्रिपरेशन करते रहना। तो फॉर्म फिलअप जल्दी कर लो, फोटोग्राफ देख लेना, वहाँ पे आपको गलत होगा तो आपका रिजेक्शंस हो जाएगा गाइस। तो चलो, अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक शेयर कर देना। Thank you for watching, फिर मिलते हैं एक नया वीडियो के साथ। Till then good bye.